नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे कुछ मत्मूट कुछ चैस लिए हुए हैं और उनकी विस्तार में हम लोग आंसर देख रहे हैं याद रखें इस तरह के हम लोग पांच टेश्ट आपके कतम कर चुके हैं और यह सभी टेश्ट आपके फिर चाहे आपका IES हो गया, State PCS हो गया जिसमें आप UPPCS, EIMPPSC, Bihar PCS जिस भी परिक्षा आप इस प्रक्यती के कुश्चन्स बनेंगे आपके उन सभी परिक्षाओं क आपकी Economy हो या Science हो, हर तरह से आपको इतना Material दे चुका हूँ, अब मुझे लगता है कि आपको Questions Solve करवाना चाहिए, क्योंकि आप जानते हैं कि किताबें हजार पढ़ लें, अगर आपको Questions बनाना नहीं आता है, Questions समझना नहीं आता है, तो आप Questions गलत करते रहेंगे, तो हम इसलिए आपका देख रहें कि Questions Solve करवा रहें, आपकी सामके आप देखते हैं कि आपकी One Day Jam को देहन में रखते हुए, Questions आते हैं, और सुबह आपके Civil Service और State PCS को, Prelims को देहन में रखते हुए, आपके Test आ रहे हैं, और आप भी अगर One Day Jam की तैयारी भी करते हैं, तब भी आ समझते जाईए कि किस तरह से आपको Questions पढ़ना है, किस तरह से आपको Solve करना है, क्योंकि देखता हूँ कि हम जब Exam Hall में जाते हैं, तो आते हुए भी हम लोग कई तरह के Questions गलत कर बैठते हैं, तो एक गलती हमें नहीं कर नहीं है, और इसकी PDF आपको Telegram पर मिल जाएगी, और आपकी जो पुराने टेस्ट होते जाते हैं, जो 5 क्लास खतम हो गई हैं, वो आपकी Test Series for IES PCS के नाम से जो आपकी फिले लिस्ट सूची है, उसी में डले रहे हैं, ठीकर, चलिए तो इसमें पहला Questions हम लोग देखते हैं, क्या है क्या है क्यूश्चिन हमारा? निमलिखीत कत्नों पर विचार करना है, इसे आप लोग दो तरह से solve कर सकते हैं, अगर आपकी समझ अच्छी विक्सित है, अगर आपने NCEIT पढ़ी हैं, और आप कुछ अच्छी लेवल पर पहुंच चुके हैं, मैं पहले बोल चुका हूँ कि आप लोग NCEIT पढ़ लें सम के पास, ठीक है, और हमारी तरफ से भी आपका NCEIT कवर करवा दी गई हैं, तो आपको जो जरूरी हैं, वही वही कवर की गई हैं, तो इसमें या तो आप लोग पहले इस पॉइंट को पढ़ लें, और यही पॉइंट है कि जो गलत करवा देता है कई questions, इस questions, इस पॉइंट को आप लोग एक से दो बार पढ़ लिया करिएगा, क्या वो लाएं, भारत के लिए 1981 और 1982 और 1991 से 1993 में, दो आउसरों पर उभरते भुकतान संतुलन की समस्या का सामना करने में I.M.F. कैडित ने महत्पूर्ण भूम क्या निभाई है, यह आपका बिलकुल सही है कथन, दू इसमें पूँच क्या रहा है, उपक कतनों में से कौन सा कतन सही है, तो आप देख रहे हैं कि एक कतन इसमें सही है, दूसरा कतन गलत है, दूसरा कतन आखिर गलत क्यों है, उस पर भी बता देता हूँ आप लोगों को, क्योंकि आपको मालू होगा कि जो भारत की आंतरे क्रे इसके बाहरें की तुल्ला में अधिक है इसलिए एक गलत है इसमें एक सब्द आप देख रहे हैं I.E.M.F क्या? I.E.M.F याद रखिए आपके जो अंतराष्टिय संगठन है और राष्टिय संगठन है इनके बारे में मैं विस्तार से बात कर चुका हूँ एक-एक क्लास लिए हुई है सभी संगठनों से संबंदि तो आप लोग महत्पूर संगठनों की नाम से जो पिलेलिष्ट सूची है उसमार जाकर देख लें आप लो अगर आपको 200 से 2500 सब्द भी लिखने होंगे किसी संगठन पर तो आप उसे भी लिख सकते हैं इतने विश्टार से आपको पढ़ा दिये गए है ठीक है बस आपको पिलेलिष्ट सूची में जाकर देखना है सब कुछ उपलगद करा चुका हूँ बस से अड़ जेष्ट करना है वर आपको IIMF के बारे में अगर कुछ सामान जान करी देदे तो इसकी स्थापना आपको 1945 में देखने हो को मिलेगी 189 मेंबर इसमें कंट्री यानि की सदस 189 है और अगर इसके हेड़कॉर्टर की बात करूँ विस स्वास्त दिबस की थीम क्या है विस स्वास्त दिबस की थीम क्या है तो इसमें आप लोग देखेंगे डबलू एचो यही जारी कर दो इसकी 2019 की अगर हम थीम की बात करें तो इसकी 2019 की थीम आपको देखने को मिलेगी सार्भॉमिक स्वास्त कवरेज ये आपकी 2019 की है कब की 2019 की और 2020 की बात करें तो सपोर्ट सपोर्ट नर्सेस एंड मिडवाइब्स ये आपकी 2020 की है अब आपके दिमाग में सवाल आता है कि कब मनाया जाता है ये आखिर विस स्वास्त दिवस तो आप सभी को मालू होना चाहिए कि साथ अपरेल को मनाया जाता है कब साथ अपरेल को ठीक है और W.H.O. की बात करें अगर World Health Organization क्योंकि इसकी इस्थापना के उपलक्ष में ही इसे मनाया जाता है साथ अपरेल 1948 को आपके जो W.O. World Health Organization इसकी इस्थापना की गई थी अगर इसके हम लोग Headquarter की बात करें तो Geneva, Switzerland में आपको देखने को मिलीगा इसका Headquarter ठीक है चलिए अंगले Question की तरह में लोग चलते हैं क्या है Question हमारा नेमलिकित में से कौन से संस्थान विस बैंक समू का हिस्सा है याद रखिए इनकी सब के बारे में मैंने बिस्तार सी पढ़ा दिया गया है तो आप लोग Tension मत लीजे वहाँ जाकर देख लीजे क्योंकि आपका कई परिक्षाओं में और Civil Service के Freelings में तो आप लोग देखते होंगे कि हर साल इस तरह की Questions आते हैं एक Index से बन जाते हैं एक आपके इस तरह के जो संगठने इनसे भी बन जाते हैं तो इसमें क्या पूच रहा है आपका नेमलिकित में से कौन से सहस्थान विस्स बैंक समू का हिस्सा है यानि कि World Bank का अंतराश्टी पुनन निर्माड विकाप्स बैंक ये बिल्कुल सही बात है बहु पक्षी है निवेस गारंटी अजिंसी ये भी सही है अंतराश्टी मुद्रा कूस ये नहीं है आपका इसमें पूच क्या रहा है नीचे दिये कि वो गए कूट का पिरयोकर सही उत्तर चुनना है तो आप जान आए कि एक और दो सही इसमें तीसरा गलत है क्या है तीसरा गलत है जो आपका पुनननिर्माड और विकाप्स बैंक के लिए अंतराश्टी बैंक ये सभी आपके बेस बैंक के जो समूव है पांस संगर ठन है इसमें पहला पुनननिर्माड और विकाप्स के लिए अंतराश्टी बैंक दूसरा आपका अंतराश्टी बिकाप्स संग तीसरा अंतराश्टी बित्निगम और चौतरा आपका बहुपक्चिय निवेस गारंटी एजनसी और पांच बाह है आपका निवेस संबंदी बिवादों की निप्टारे के लिए अंतराश्टी एक हैंद तो इसमें क्या होगा आपका बी ओप्सन सही होगा एक बार आप लोग उन संगटनों को पढ़ जरूर लें क्योंकि इनसे कुश्चेंस पूछा जाता है और बड़े विस्तार से आपको पढ़ायागा निमलिकित में से कौन सी रिपोर्ट रिपोर्टे विस्वेंग द्वारा पिकासित नहीं की जाती है अब समझ में आया आपको इस पॉइंट को बड़े ध्यान से नहीं की जाती है विस्व आकलन रिपोर्ट ये आपकी 222 द्वारा नहीं जारी की जाती है Age of Doing Business Report ये भी आपकी जारी की जाती है विस्विकास रपोर्ट ये भी जारी की जाती है लेकिन आपकी वैस्विक आगलन रेपोर्ट आपकी 222 द्वारा नहीं जारी की जाती है क्योंकि ये बैसवीक आगलन रेपोर्ट है जो सयुक्त राष्ट आपदा जोकिम निवनी करन कार्याल है द्वारा जारी की जाती है जिसे आप लोग UN IHDR के द्वारा इसे आगलन को इस बैसवीक आगलन रेपोर्ट को विकासित किया जाता है फिर से सुन लिजे कौन करता है सयुक्त राष्ट आपदा जोकिम निवनी करन कार्याल है ठीक है और बाकी दो आपकी ये विस्ट बैंक आपकी जारी करती है तो इसमें सही बताना है हमें तो सही कौन सा है यानि कि आपका एक वूट गलत है क्योंकि आप जान रहे हैं कि पहली रेपोर्ट नहीं जारी की ज अगर आपसे पूँच लिए तअ कि जारी की जाती है तो आप जानते हैं कि 2 और 3 सही होता है इसमें लेकिन इसमें नहीं पूचा है तो आते पहला बाकी खूल एक सही नहीं से बड़े ध्यान से पड़ लिए करिए कुश्चन को क्योंकि आप जाना हैं कि आपको फसाने के लिए इस तरह के questions पूछे जाते हैं कि आप आते हुए भी गलत कर वैठते हैं समझ में आए बिस बैंक समझ द्वारें पिकासित रेपोर्टों की अगर हम बता दें कुछ तो बिस विकास रेपोर्ट हो गई बैस विकास रेपोर्ट विकास रेपोर्ट ये सबी आपकी बिस बैंक जारी करती हैं ठीक है चलते हैं अंगले कुष्चन की तरफ हो लोग पिकासित इज और डूइंग बिजनिस रेपोर्ट में नेमलिकी सुधार उपायों मैंसी किसे रैंकिंग की गड़ना में सामिल नहीं किया जाता है क्या पूछ रहा है सामिल नहीं किया जाता है बिद्धुत सुधार इसे सामिल किया जाता है आपका बस्तु येवं सेवा कर इसे सामिल नहीं किया जाता है दिवाला और सोधन आच्छमता इसे भी सामिल किया जाता है समीदाओं का समीदाओं का पिवर्तन इसे भी सामिल किया जाता है तो किसे सामेल नहीं की आ जाता है B option को तो इसमें क्या होगा आपका B option क्या होगा B option होगा इसमें ठीक है चलते हैं हम लोग आगे चलते हैं अगला question क्या है मारा Nim liquid क्या है Nim liquid रेपोर्टों सुचकांकों को उन्हें पिकासित करने वाले संगठनों के साथ सुम्मिलित कीजिए मैं क्या करना है सुम्मिलित करना है जो आपकी रेपोर्ट ने सुचकांक दिये गए यह संगठन है जो रेपोर्ट संगठन जारी करता है उससे आपको मिलान करना है एक समय आप देखते थे ना कि सही जोड़ियां बिलाने के लिए आती थी उसी तरह का ही questions पूँचा जा रहा है और मैंने बताया ना कि index और दूसरा संगठन इन्हें बड़े अच्छे से याद कर लेजे क्योंकि इनसे questions मैं देखता हूँ कि हर साल पूँचे जाते हैं आपके जैसे बैसबिक लेंगिक अंतराल सुचकांग एक कौन जारी करता है आप देखेंगे कि ये विस आर्थिक मंच जारी करता है कौन विस आर्थिक मंच लेंगिक समानता सुचकांग एक कौन जारी करता है यूनेस को जारी करता है बैसबिक महला रिपोर्ट एक कौन जारी करत यह आपका आर्थिक और सामाजिक मामलों के लिए सयुक्तराष्ट विभाग जारी करता है। लिंग आसमानता सूचकंग यह आपका सयुक्तराष्ट विकास करक्रम जारी करता है। तो एक किस से मिलेगा जोड़ी? दो से यानि कि बैसविक लेंगिक अंतराल जो सूचकंग है किस के द्वारा? विस आत्थिक मंच के द्वारा। लेंगिक समानता सूचकंग 2 क्योंकि यूनेस को जारी करता है तो एक। बैसविक महला रिपोर्ट सूचकंग यह आपका चौतरी से मिलेगा यानि कि 3-4 से सही होगा। और लेंगिक असमानता सूचकंग 4-3 तो इसमें आपका कौन सा सही चुनना है में? तो इसमें आपका होगा D-Option सही होगा। पीडियाब में अच्छी तरह से देख लीजे और उसके बात आप लोग मिलाते रही हैं ठीकर? अच्छे से चलते हम लोग अंगले question की तरब क्या है question हमारा? निमलिकित कत्रों पर विचार करना है में? निमलिकित कत्रों पर क्या करना है? विचार करना है बीमा की पहुँच को किसी दिये गए वर्स में हुए बीमा की प्रेमियम से कुल आबादी में आबादी के अनुपात के रूम में परिवासित किया जाता है क्या ये कथन सही है? बिल्कुल नहीं बीमा गनत्य को किसी दिये गए वर्स में हुए बीमा की प्रिमियम को सकल गरेल उत्पाथ जीडीपी के अनुपाथ में के रूम में परिवासित किया जाता है ये भी आपका विल्कुल गलत है क्या पूछ रहा है इसमें उप्यों कत्रों में से कौन सा कत्र सही है बीमा चेत के प्रिमियम के अनुपाथ के रूम में परिवासित किया जाता है दूसरा क्या है बीमा गनत्य को किसी भी वर्स में कुलाबादी के लिए हस्ताख चरित किये गए प्रिमियम के अनुपाथ किरू में परिवासित किया जाता है अंतराश्टी ये तो लामी सुविधा के लिए तू उसे अमेरिकी डॉलर में मापा जारता है आपका ठीक है तो इसमें आपके दोनों कतन गलत थी तो क्या option होगा डी option ना तो एक सही था और ना ही दो सही था चलते हम लोगों गंगले question की तरफ समर्थन के लिए सकल मापन समाचारों में रहता है आप सो लोग देखते रहते हैं या निमलिकित में से किस से संब्दी थे आकित या आपका विस्तो व्यापार संगटन से संब्दी थे इसकी अगर विस्व ब्यापार संगठन की बात करूं ते एक जन्वरी 1995 को इसकी स्थापना की गई थी इसका जो हेर्ड कॉर्टर आप देखेंगे जेनेवा सुईजलेंड में आपको देखने को मिलेगा कहां जेनेवा सुईजलेंड में ठीक है एक कुछ पॉइंट है इने याद रखिएगा आप लोग क्योंकि इनसे हर बार आप देखते हैं कुश्चन्स बनते रहते हैं और जो सबनतन के लिए सकल मापन है एक सूचक है जिस पर विस्व्यापार संगतन यानि की डबलू टी ओ कि अंतरवित किरसी पर औरुगवे तौर की वर्ता के लिए घरेलू समरतन विवस्ता आदारित है ठीक है चलते हैं कुश्चे नमर अंगला हमारा क्या है निम्लिकित कतनों पर हमें विचार करना है क्या करना है विचारी करना है कवक समूव में विविन पिकार के सौपोसी एवं परपोसी जीब सम्मलित है या आपका गलत है कबक केवल आद्ध इस्थानों में उपते हैं ये वी आपका गलत है कबक के कारण मानों में मस्तिस्क जुआर हो सकता है यानि कि बुखार ये आपका सही है क्या है? ये आपका सही है इसमें पूँच क्या रहा है? उपयुक्त कथ्रों में से कौन सा कथ्छन सही है तो आप देख रहे हैं कि वन तीन कथ्छन आपके सामने सही है बाकि एक और दो गलत है क्यों है आखिर गलत उसको भी बता देता हूं कवक समूम में बिविन पिकार के सौपोसी और परपोसी जीप संबलित होते हैं जीवाडू आपकी सौपोसी में सामिल किये जाते हैं। कबाक अपना बोचन स्वय में नहीं बना पाते हैं। इसलिए ये परपोसी यानि कि दूसरे पर डेपेंड होने बाएले कहलाते हैं। कबाके एवन सुक्च जीवाडू अंतरेक्ष में भी उत्पन हो सकते हैं। इन जीवों को सूची बदे करने के लिए कई अंतरेक्ष एजन्सियों द्वारा विम्हिन परियास भी आपको देखने को मिले हैं। ठीक है। तो इसमें क्या होगा आपका? केबल तीन कतन सही होगा. केबल तीन. अब यहां आप भी सोच सकते हैं कि अगर पूच लेता की गलत कौन-कौन से हैं, तो आप एव उप्सन लगाते हैं। लेकिन पूचा है सही, तो आप क्या लगाएंगी? C उप्सन. बड़े अच्छे सती ध्यान लगाकर आप लोग पढ़ा करिए हैं क्योंकि देखते हैं एक ही दो कुश्चेंस गलत हुए, कटॉप से हम लोग बाहर निकल सकते हैं। कुश्चिन है मारा, निमलिकित कत्रों पर हमें विचार करना है। क्या करना है? विचार करना है। राष्टी ये कंपनी कानून न्यादी करन का गठन भारतिय दिवाला और सोधन आज चमता सहिता 2016 की तहित किया गया है। गलत है। राष्टी ये कंपनी कानून न्यादी करन पितियस फ़र्दा आयोग द्वारा जारी किसी भी देशा नेदेश के कलाब अपील को सुनने और मामलों का निप्टान करने के लिए अपीलिय न्यादी करन है। ये आपका सही है। इसके अध्यक्ष की नियुक्ति उच्चितम न्याले के कॉलेजियम द्वारा होता है। ये भी आपका गलत है। इसमें पूचा क्या है? सही कतन हमें बता रहे हैं। तो आप देख रहे हैं कि किवल दो कतन सही है। इसमें एक और तीन गलत है। आकर एक तीन गलत क्यों है उसको भी बता देता हूँ राष्टी कम्पनी कानून अपीलिय न्याधी करण का गठन कम्पनी अधिनियम जो 2013 था इसकी धारत 410 के तहट राष्टी कम्पनी कानून न्याधी करण कि आदेशों के विरुद अपीलों की सुनवाई के लिए किया गया है किसके? 2016, 2013 के और अगर दूसरे कथन की बात करूँ तो एँ आपका सही है तीसरा गलत क्यों है एच से भी देख लिज़े कम्पनी अधिनियम की धारा 410 के अनुसार चेयर परसन या फिर अध्यक्च की निवक्ति भारत के जो मुख नयादीस होते है उनके परामर्स के बाद की जाएगी भारत के मुख नयादीस के परामर्स के बाद की जाएगी ठीक? तो इसमें आप देखेंगे केबल दो कतन सही था यानि कि आपका डी ओप्षन सही था कुश्चन है मारा निमलिकित कत्रों पर विचार करना है क्या करना है? विचार करना है अंतराष्टी समुद्री संगठन ने अंतराष्टी इस्तर पर जहाज रानी और देव को संतोष जनक और प्रिभावी बनाने ही तुँ एक नियामक रूप रेखा त्यार किये जो अंतराष्टी इस्तर पर अंगी के एवं लागू की जाएगी ये कैसा है आपका? गलत देकत आई एम उद्वारा जहाजों से होने बाले समुद्री पिदूसन को रोकने के लिए भी दिसान देश जारी किये गए ये आपका सही है क्या है? ये सही है पूचा क्या है इसमें? उपयोग कत्नों में से कौन सा कत्न सही है? तो आप देख रहे हैं कि एवद दो कत्न आपका सही है पहला कत्न इसमें गलत है पहला गलत क्यों हैं इस पर भी बात कर लेता हूँ अंतराष्थी समुत्री संगठन ने अंतराष्थी इस्तर पर जहाज रानी और देवको शंतोष चिनक और प्रभावी बनाने है तुँ एक नियामत रोप्रिका तैयार की है जो अंतराश्टी इस तर पर अंगी केट एम लागू की जाएगी इसका किरियानमन राष्ट राज्जों से संबन्दित होगा किसे राष्ट राज्जों से संबन्दित होगा ठीक है और तो चलते हैं इसमें क्या पूंचे दूसरा कतना आपका बिल्बूर सही है पहला गलत है और सही पूंचा था तो केबल आप लोग क्या लगाएंगी दो यानि की बी ओप्शन टिक लगाएंगी आप लोग कुष्टन है हमारा अंगला निमलिकित में से कौन वर्ड एकोनोमिक आउटलुक रिपोर्ट जारी करता है देख रहे हैं न आप लोग यह कई बार पूचा जा रहा है आपसे इसलिए तो कहता हूँ कि बड़े अच्छे से देख लीजे तो यह जारी करता है अंतराष्टी मुद्रा कोस वर्ड एकोनोमिक आउटलुक अंतराष्टी मुद्रा कोस का एक सरवक्षन है जो हर जो बर्स में दो बार जारी की जाता है कब बर्स में दो बार आपका चलती हैं अंगली हम लोग आगे बात करती हैं अंगला कुशिन हमारे सामनी क्या है बिलेख हौल की संबंद में निमलीकित कत्रों पर होए वीचार करना है इसकी बिलेख हौल की संबंद में सरपितम आईश्टी ने बिलेख हौल सब्दिका प्रियोग किया था गलत है या अंतरिक्ष में एक ऐसा छित है जहां पदार दितना संकुचित होता है कि वहाँ ऐसे गुरुत्वाकर्चे छित का निर्मार्ट करता है जहां से पिकास भी पार नहीं हो पाता है यह बिल्कुर सही बात है आप लोग इसके बारे में सुनते भी तरहते हैं आर्ची वाल्ड वीले ने बिलेक हॉल का अनमाल लगाया था यह आपका गलत है तो इसमें क्या पूच रहा है उपेक कतनों में से कौन सा कतन सही है तो देख रहे हैं आप लोग किबल दूसरा कतन सही है बाकि एक और तीन गलत है आखिर एक और तीन गलत के हो है उसे भी बता की थी बिलेक हॉल सब्द का अगर सरप्थम बात करें तो 1960 की मत अमेरिकी विग्यानिक थी जॉन आर्ची वाल्ड वीलर इन्होंने सबसे पहले बात की थी इसके बारे में इस सब्द की ठीक है और 1915 में अलवर्ट आइश्टीन ने बिलेक हॉल की सिध्धान का पितिपादन किया था तो बिलेक हॉल सब्द का सरप्थम किसने उप्यों किया था 1960 में मत अमेरिकी विग्यानिक थी जॉन आर्ची वाल्ड वीलर और बर्स 1915 में अलवर्ट आइश्टीन ने बिलेक हॉल की सिध्धान का पितिपादन किया था इसे आप लोग याद रखें इसमें क्या ल कुष्चन हमारे सामने बिसेस आर्थिक चित एस एजय कि संद्रम में निमलेकित कत्रों पर हमें क्या गरना है विचार करना है भारत में बिसेस आर्थिक चित विदेशी व्यापार नीती के प्रावधानों के इंतरगत संचाली थे गलत है इसके पिर्मु खुद्देसों मे और निमिल परद में से एक है बस्तुं और सेवाओं के आयात निर्यात को बढ़ा देना यह थे हैं पे आपका गलत है उपी कत्रों में से कौन सा कत्र business सही है तो ना तो एक सही है और ना ही सही है यानि कि दोनों गलत हैं इसमें तो आके सही क्या होगा उस पर भी बात कर लेता हूँ भारत में सेज यानि कि आप कह सकते हैं जो विसेत आर्थिक छेत है इसे बर्स सन 2000 से 2006 तक विदेशी ब्यापान नीती के प्रावधानों के इंतरगत सांचालित किया गया इसके साथ साथ विवेन ने कानूनों द्वारा कर राजस को प्रभावी बनाने का प्रयास भी किया गया वरत मार में आप देखेंगे सेज यानि अदिनियम 2005 के अंतरगर संचालिते हैं सेज का मुख उद्देश की बात करें तो आर्थिक गति विदियों बस तो वसे वाओं के निर्यात आयात को नहीं निर्यात को की बात कर रहा हूं ठीक है इसमें निर्यात सामिल किया जाता है आयात को नहीं ततां गहरे लूएं विदेशी निवेश को बढ़ावा दिना, रोजगार, रोजगार के आउसरों में विद्धी करना और आधार भूद सुविधाओं का विकास करना इसका में उद्देश है तो इसमें क्या होगा आपका? डी ओप्सन, क्योंकि आप देख रहे हैं थी ना तो ये को सही तकतन और नहीं दो चलते हम लोग अंगले कुश्चिन की तरह क्या है कुश्चिन हमारा? कुश्चिन है हमारे सामने मंडी फसलों की नियुनतम समर्थन मूल की नेधारन में किर्सी लागत एवं मूल लायो द्वारा निमलेकित में से किन कारकों पर विचार किया जाता है यससे आपका कुश्चिन्स कई बार बन चुका है इस तरह क्यों कुश्चिन्स तो आप बड़े द्यान से इस कुश्चिन्स को इस तरह के जो भी कुश्चिन्स हों उन्हें सॉल करिएगा इसमें आप मांग एवं आप उर्ती को भी द्यान रखा जाता है गहलेलू और अंतरश्टिये दोनों बाजारों में मूल प्रवितिया भी द्यान में रखी जाती है और अंतरफसल मूल समता इसे भी सामिल किया जाता है किरसी और गैर किरसी के बीच ब्याबार की सत्य इसे भी सामिल किया जाता है यानि कि इन चारों को सामिल किया जाता है आपका किरसी लागत एवं मूल लायुक के बारे में बात करूँ तो एक जन्वरी 1965 में इसकी स्थापना हुई थी ठीक है और निव दिल्ली में इसका हेड़क्वाटर यानी की मुख्याला आपको देखने को मिलेगा एक समनवीत एवं संतुलित मूल नाचा त्यार करने के उद्धे से गठित किरसी लागत एवं मूल लायुक का काल 23 फसलों के नियूंतन समल्थन मूल पर परावर्स देना है और याद रखिए इसमें एक बात और बता दिता हूँ समय समय पर ये फसले बदलती रहती है इनमें आगे जुड़ती भी रहती है और हटती रहती है तो आप लोग करेंट से जुड़े रहे है तो आप को मालू चलता रहेगा और इसमें एक और बात याद रखा करिया क्योंकि देखते हैं कि कभी क्या होता है कि जो भी बदलते रहते हैं आखरे तो आपको इसलिए तो कहता हूं कि अपडेट बना रही है एक न्यूज फेपर कम से कम पढ़ते रही हैगा दिन बार में ठीक है इसके अधिकार चित के अंतराष्ट के बाजार में कीमतों की परवित्ती अंतर फसल मूलियम सम्ता किरसी इवं गयर किरसी चेत के भी ब्यापार की सरते हैं उस बस्तू के MSP का भोगताओं पर फिरवाओं भूमी एवं जल जैसे प्राक्तिस संसादनों की समचित उप्योग का भी द्यान रखता है और याद रखे इसमें क्या होता है मूल नीती लाजग जोड पराधारित नहीं होती है और इसका नियू किया है दुगनी करने की बात किया रहे तो उसी को ध्यान में रखते हुए बड़ा इस पर ध्यान भी दिया जा रहा है ठीक है तो इसमें सही हमें कूट बताना है तो आप देख रहे हैं कि चारों इसमें सही है चारों को सामिल किया जाता है तो D option आपका बिलकुल सही होगा कुश्चन है हमारे सामने अंगला वच्छत एवं वच्छत और पूजी निर्माण की उच्च दर के बापजूत भारत में निम्नेविकास दर का कि मोग की कारण क्या है इसमें होगा उच्च पूजी और उत्पादन अनपात बिद्धी सील पूजी उत्पादन अनपात एक अकसर इस्तिमाल किया जाने वाला साधन है जो अर्दवयोस्था में किये गए निवेश की इस्तर और सकल गहरे लोग उत्पाद में पईडामी जो बिद्धी होती है इसके बीच के संबंद को बताती है तो इसमें क्या होगा डी अंगला question है मारे सामने क्या है सीमान्त निदी लागत पर आधारित उधार दर किस संदरम में नेम लेकित कत्रों पर विचार करना है क्या करना है विचार करना है सीमांत निदी लागत पर आधारित उधारदर किसी बैंक की नियुनतम ब्याददर को संदर्वित करती है जिसमें कम रहने पर उधार नहीं दे सकता है यह आपका विलको सही कतन है यह वारतिय रेजर बैंक द्वारा टै की जाती है यह भी आपका सही है रेजर बैंक ने आधारदर से MCLR में परिवर्थित करने का फैसला किया क्योंकि सीमांद निदी लागत पर आधारित दरें नीटी गदरों में बदलाओ के पिती अधिक संबेदन सील होती है ये आपका विल्कुल गलत है आपको क्या पूच रहा है सही कथन बताना है तो आप देख रहे हैं एक और दो कथन आपका सही है लेकिन आप देख रहे हैं कि तीसरा कथन गलत है तीसरा कथन अखिर गलत क्यों है उस पर भी बात करता हूँ एक अपरेल 2016 में सिभारती रजर बैंक ने जो हमारी केंदरिये बैंक है अग्यीमों के लिए ब्याददर को तै करने के लिए सीमात ने दी लागत पर अधारित उधारदर की कारप्रणाली अपनाई है इस प्रणाली ने जुलाई 2010 में शुरू की गई थी आधारदर प्रणाली का इस्थान लिया है और एक बात तो याद रखें जो आर्वियाई की बात करते रहें तो बैसे तो आप लोगोंyeongको पताए होगा फर भी बता देता हूँ कि आर्वियाई की स्थापना की बात करों तो आर्वियाई की स्थापना को हुई थी एक अपरेल 1935 में या अंगरेजों के समय आपकी हुई थी समझ रहे हैं तो इस तरह के भी आप लोग याद रख लिया करेगा क्या होता है कि कभी इंटर्वीव में कई बार कुश्चन्स बन जाते हैं तो इसमें क्या होगा आपका ए ओप्सन बिल्कुल सही होगा क्योंकि सही कुश्चन्स सही आंसर पूछाता न तो यह यह होगा अंगला कुश्चन है हमारी सामने क्या है स्वायद पहल निमलेकित में से किस से सम्बंदी थे स्वायद पहल निमलेकित में से किस से सम्बंदी थे या कि या Startups को बढ़ावा देने ये तो एक पहल है आपकी क्या B-Options सही है स्वाइद Startups को बढ़ावा देने वाली एक पहल है स्वाइद Government E-Market Place पर E-Trans transaction के माध्यम से Startup महला और इवाओं को बढ़ावा देने के लिए स्वाइद भारती उद्दम सीलता पर इस्थितिकी तंत के वे पिर्मुक हित्दारगू को राष्टी उद्दम पोर्टल गवर्रमेंट E-Market Place के साथ जोडने का काम करेगा तो इसमें आपका B-Option विल्कुल सही है अंगला कुशन है हमारे सामने भारती रजर बैंक के विदेसी मुद्रा कोस में निमलिकित में से क्या-क्या सामिल किया है क्या पूच रहा है भारतिय रिजर्ब बैंक के विदेशी मुद्रा को निमलिकित में से क्या-क्या सामिल है आपको बताता हूना है कि जब आपके पास अगर 2000 का नोट है और आपको भरोसा नहीं रहा है तो आप RBI ये पास जा सकते हों कह सकते हैं भरोसा नहीं है इस नोट पर तो वो आपको या तो हार्ड करेंसी में देदेगा या उतना सौना देदेगा 2000 रुपे का ठीक है? गोल्ड तो इसमें आपका देखेंगे विदेशी मुद्रा संपत्ती ये सामिल जाता है बिषेट अहरम अधिकार इसे हैं भिदेशों से लिया गया रैड इसे ने सामिल किया जाता है रजर आफ टैंच, ट्रैंच इस्तिती इसे भी आपका सामिल किया जाता है नीचे दीया कूट का प्रि depend का सही वतर चुणना है तो आप देख रहे हैं कि एक, दो और चार कूट आपका कथन सही है एक तरह से सौने को भी इसमें सामिल किया जाता है याद रखिए सौना भी आप देखते हैं कि सामिल रहता है तो इसमें क्या होगा आपका? B option भी कुछ सही होगा चलते हैं अंगले question की तरफ उन लोग क्या question हमारा? भारती रेजर बैंक ने सारवजनिक केडिट रजिस्टी पर एक उच्चिस तरह समती का गठन किया था जो भारत के लिए एक पारदर्सी ब्यापक और निकट वास्त्विक समय वाली PCR विक्सित करने ही तू सुजाओ देगी इस समती के अध्यक्ष कौन रहे? तो आप देख रहे हैं होगे कि YM देवस्थली YM देवस्थली B option sorry, D option सही है D option सही है इस समती की पिरमुक सिफारिशों की बात करूँ तो RBI द्वारा एक सार्जविनेक केडिट रजिष्ट्री इस्थाबित कर इसे कानूनी ढाचा पर द्वारा समर्थित किया जाना चाहिए केंद्रिय बैंक द्वारा इस तरह की रजिष्ट्री को एक अलग गेल लापकारी संस्था की रूम में इस थारांती करने पर भी विचार किया जा सकता है इसमें PCR में बाहेवडजिक उधारों बाजारों और बाजार के उधारों और सभी आकस्मिक देंदारियों जैसे आकड़ों का समाविशन होना चाहिए साथ ही इसके अंतरगत उधार करता कि रिड गर्ष्टता के संबन्द में एक समग चित्त भी उपलब्द कराना चाहिए रजिष्ट्री में सभी रिडों के बारे में सकारात्मक और नकारात्मक दोनों जानकारियां नहित होने चाहिए यानि कि सामिल होना चाहिए PCR डेटा को सभी हिद्धार्गों के लिए उपलब्द कराना चाहिए जैसे कि जरूरत की आदार पर बैंक इस डेटा का इस्तिमाल कर सकते हैं डेटा की गोपनियत्ता के संबन्द में पर्याप्त सुरक्षा उपाय किये जाने चाहिए डेटा गोडबत्ता का दायत रिपोर्टिंग एजन्सियों और संस्थानों पर होना चाहिए तथा नेमों में किसी भी कार का उलगन होने की स्तिति में संस्थानों के खिलाब कारवाही की जाने चाहिए डेटाबेस को डेफाल्टर डेटाबेस से भी जोड़ा जाना चाहिए उधारन के लिए आप लोग ले सकते हैं कि Export Cadet Guarantee of Cooperation of India GST Network इस तरह ऐसे तो इसमें आपका क्या है D चलते हैं हम लोग अंगले कुश्चन की तरफ क्या है अंगला कुश्चन हमारा Software उत्पादों पर राष्टी नीती 2019 के संदरम में नेमलिकित कत्रों पर हमें विचार करना है क्या गरना है? विचार करना है इस नीती के तहट 2000 करोड रुपे की परिवे के साथ Software उत्पाद विकास नीदी की परिकल्पना की गई यह आपका गलत है इसका एक लक्ष एक इस्थाई और भारतिये Software उत्पाद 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 की नीरमार को पुरोसान करना जिससे वर्स 2025 तक बैस्विक Software उत्पाद बाजार में भारत की सेदारी में दोगनाबडों 3 पर तक पहुँचा जा सकता है यह भी आपका गलत है क्या है गलत है इसका एक लक्ष Software उत्पाद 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 में 10,000 परोद्पाद की स्टार्टप को फोसित करना जिसमें Tier 2 और Tier 3 नगरों में ऐसे 1000 परोद्पाद की स्टार्टप भी सामिल है इसका लक्ष Software उत्पाद उत्पाद विकास कलस्टर विक्सित करते हुई एक कलस्टर इस्तापित आधारित नवाचार संचालीत पारिस्तित की तंद का निर्मार करना है इसमें पूछा क्या है उप्योग कतनों में से कौन सा कतन सही है तो आप देख रहे हैं कि एक कतन आपका गलत है दो कतन भी गलत है केवल तीन और चार आपका कतन सही है एक और दो आपका गलत क्यों है इस पर भी बात कर लेता हूँ इसके तहित क्योंकि आपने देखा है फंद्रे सो करोड रुपे को सौप्ट्वियर उत्पाद विकास निदी और अन्मसन्दा और इवं नवाचा निदी में विभाजित किया जाएगा कितना फंद्रे सौ करोड यहाँ दो भजार दिया गया था इसलिए गया लगत था बाजार में भारत की सिधारी में दस गुना बड़ो तरी तक पहुंचा जा सकता है कितना दस गुना ना कि दुगना ठीक है तो इसमें आपका क्या देखेंगे तीन और चार कथन सही था यानि कि आपका बी ओप्शन बिल्कुल सही था चलते हैं ले कुश्चन की दरब क्या है कुश्चन हमारे सामने उदय उज्वल डिस्कॉम इंसोरेंस यह उजना के संदर में निमलिकित कतनों पर विचार करना है इसे वितरन कंपनियों के परीचालन और वित्तिय आग्चमताओं का इस्थाई समाधान सुनिश्चित करने क उद्देश से सुरू किया गया था हाँ ये सही बात है बिजली चेत में तरावगर्ष्ट परिसंबत्तियों में बिद्धी के कारण यह उजना सभी राज्यों के लिए अनिवारी की गई है ये आपका सही है सुरी गलत है पहला कतन आपका सही है दूसरा गलत है पूंच क्य कि बा्त करें तो 2015 में जारी की गई थीै कब इसकी सुरूआ अतुइ 2015 में ठीके और उद्ध पर भागिदारी के लिए स्वेक्षि के उझना है, जिसमें राज अपनी इक्षा से सामिल हो सकते हैं, कौन, राज जिसमें सामिल हो सकते हैं, अपनी इक्षा से, इसमें आपका केवल, एक कथन सही था, यानि कि a option बिल्कुल सही था, अंगला कुशिन है हमारे सामने निमलिखित में से कौन से कार उर्जा दक्षिता ब्यूरो द्वारा किये जाते हैं निमलिखित में से कौन से कार उर्जा दक्षिता ब्यूरो यानि कि BEE द्वारा जारी की जाते हैं उर्जा की खबद करने वाले उकरणों के लिए मानक और लिबल अनिवार करना ये किया जाता है वडिजिक भावनों के लिए उर्जा सनरक्षन भवन सहिता निर्धारित करना ये भी किया जाता है लगू और मद्यम उद्योगों में उद्धुमों में उर्जा दक्षेता को बढ़ावा देना इसे भी सामिल किया जाता है उर्जा दक्षेता को बढ़ावा देने के लिए राजकोसिये साधन विक्सित करना इसे भी आपका सामिल किया जाता है सही चुनना है तो आप देख रहे हैं कि चारों को सामिल किया जाता है इसमें किसे चारों को सामिल किया जाता है और याद रखे उर्जा सनरक्षन अदिनियम 2001 के तहट इस्थाफित आपका उर्जा दक्षिता प्यूरो है क्या है 2000 ऊर्जा सनरक्षन अदिनियम 2001 के तहट इस्थाफित किया गया था तो इसमें क्या देखेंगे आप D option सही देखेंगे चारों को इसके कारे है चलते हैं अंगले question की तरफ क्या है question हमारा बैस्विक उर्जा तथा CO2 यानि की carbon dioxide इस्थिती रिपोर्ट जारी कौन करता है एक करता है आपका अंतराष्टिये उर्जा एजनसी द्वारा अंतराष्टिये उर्जा एजनसी द्वारा जारी की जाती है जिसे आप लोग IEA के नाम से भी जानते हैं इसकी इस्थाफना 1998 में की गई थी एक बात और याद रखिए कि इस तरह को फरसे मैं बोलाओं कि इस तरह के जोगी संग्र ने उन्हें अच्छे से याद कर लीजें क्योंकि मैं देख रहा हूं कि बार-बार दुहरा रहा हूं इनका आपका कई बार questions बन चुके हैं से और हमेसा बनते रहें इसका मुख्याला आपको देखने को मिलेगा बेना ऑस्टिया में ऑस्टेलिया नहीं ऑस्टिया इसमें भी confused हो जाते हैं हम लोग अंगला question है हमारे सामने नेमलिकित में से कौर नेमलिकित में से कौन से कार गै गलत है यह स्वयम को आहरत चेक जारी गर सकती है यह भी आपका गलत है इसमें क्या पूंच रहा है सही कथन हमें चुनना था तो आप देख रहे हैं कि दोनों कथन गलत हैं क्या है दोनों कथन गलत है क्योंकि जो NBFC यानि कि गैर banking वित्तिया कंपनिया है यह मांग जमा को स nbfc भुक्तान और निप्टान परणाली का हिस्सा नहीं है और स्वयम को आर्थिक चेक जारी भी नहीं कर सकते हैं ठीक है तो इसमें आपका d option होगा ना तो एक सही था और ना ही दो तो चलिए यह थे आपके कुछ मत्मूर questions और उनके answer तो मिलते हैं हम लोग साथवे टेस्ट में अच्छे से बने रही है और अच्छे से मल लगाकर पढ़ते रही है